बच्चों नमस्कार। बच्चों हम लोग कक्षा आठवीं गणित में वृत्त एवं उसके अवयव circle and its Components पढ़ रहे हैं। बच्चों हमने इसमें अध्याय में भाग एक पढ़ लिया हुआ है, आज पढ़ेंगे भाग दो। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं बिना देर किए भाग दो और भाग दो का पहला प्रश्न है। चित्र में वृत्तखंड पी क्यू एक्स वाई में बने कोण वाई पी क्यू बराबर सत्तर अंश तथा कोण वाई क्यू पी बराबर तीस अंश है। कोण पी वाई क्यू तथा कोण पी एक्स क्यू के माप ज्ञात कीजिए। एक बार और प्रश्न सुन लेंगे बच्चों। चित्र में वृत्तखंड पी क्यू एक्स वाई में बने हुए हैं, कोण वाई पी क्यू बराबर सत्तर अंश और कोण वाई क्यू पी बराबर तीस अंश है। कोण पी क्यू वाई तथा कोण पी एक्स क्यू के माप ज्ञात कीजिए। चित्र में, चित्र आपने भली भांति देख लिया है बच्चों। चित्र में चाप पी क्यू द्वारा, चाप पी क्यू द्वारा वृत्त पर बने कोण एक्स तथा कोण वाई, या हम ऐसा कह सकेंगे बच्चों कोण पी वाई क्यू बराबर कोण पी एक्स क्यू बराबर होंगे। कौन कौन से बराबर होंगे बच्चों? पी वाई क्यू और पी एक्स क्यू बराबर होंगे। क्यों बराबर होंगे? तो एक ही चाप पर बने कोण है। यहाँ पर चाहे तो आप लिख सकते हैं एक ही चाप पर बने कोण, वृत्त के एक ही चाप पर बने कोण, एक ही चाप पर बने कोण है, इसलिए बराबर होंगे, इस मान बराबर होंगे। हम ये भी जानते हैं बच्चों कि त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योग एक सौ अस्सी अंश होता है, इसलिए हम त्रिभुज लेके चलेंगे पी वाई क्यू को। पी वाई क्यू में त्रिभुज के तीनों कोण, कोण वाई पी क्यू धन कोण वाई क्यू पी धन कोण पी वाई क्यू, तीनों का योग हो जाएगा बच्चों एक सौ अस्सी अंश हो जाएगा। अब यहाँ पर इसका मान सत्तर अंश दिया हुआ है, वाई क्यू पी भी दिया हुआ है तीस अंश, पी वाई क्यू नहीं दिया हुआ है। पी वाई क्यू बराबर एक सौ अस्सी अंश हो जाएगा। यहाँ पर इन दोनों को जोड़ दीजिए, सत्तर और तीस होता है सौ अंश। कोण पी वाई क्यू बराबर एक सौ अस्सी अंश। यहाँ पक्षांतर कर देंगे बच्चों, कोण पी वाई क्यू बराबर एक सौ अस्सी ऋण सौ अंश, एक सौ अस्सी में सौ घटा दीजिए, कोण पी वाई क्यू बराबर हो जाएगा अस्सी अंश। इस तरह से कोण पी वाई क्यू का मान हमको प्राप्त हो गया बच्चों। कितना प्राप्त हो गया? अस्सी अंश। ये हमारे इस प्रश्न का आंसर होगा। आइए बच्चों देखें अगला प्रश्न। चित्र में पी क्यू बराबर पी आर तथा ओ वृत्त का केंद्र है, तो त्रिभुज पी क्यू आर के तीनों कोण ज्ञात कीजिए। एक बार और प्रश्न सुन लेंगे बच्चों। चित्र में पी क्यू बराबर पी आर है तथा ओ वृत्त का केंद्र है, तो त्रिभुज पी क्यू आर के तीनों कोण ज्ञात कीजिए। बच्चों यहाँ पर P Q sorry Q R Q R व्यास है। क्यू आर क्या है बच्चों? व्यास है। और ओ वृत्त का केंद्र है। ओ वृत्त का क्या है बच्चों? केंद्र है। ये आकृति में हम देख पा रहे हैं, प्रश्न में हमने इसको देखा है। अब ऐसे कंडीशन में कोण क्यू पी आर समकोण होगा, अर्थात नब्बे अंश होगा। क्यों समकोण होगा बच्चों? इसे पहले बताया जा चुका है कारण कि अर्धवृत्त पर बना कोण समकोण होता है। त्रिभुज पी क्यू आर में, पी क्यू आर में बच्चों क्यू पी बराबर पी आर, ये प्रश्न में पहले से ही दिया हुआ है। ये दोनों भुजाएं समान हैं, दोनों भुजाएं समान हैं, अर्थात समान भुजाओं के समूह कोण समान होंगे, इसलिए इस त्रिभुज में कोण पी क्यू आर बराबर कोण पी आर क्यू बराबर हो जाएगा, समान होगा, इसलिए हम इसको क्या मान लेते हैं बच्चों, एक्स अंश है। दोनों का मान कितना मान लेते हैं हम, एक्स अंश मान लेते हैं। चूंकि हमको ये भी मालूम है कि त्रिभुज के तीनों कोणों का मान एक सौ अस्सी अंश होता है, इसलिए कोण क्यू पी आर प्लस कोण पी क्यू आर प्लस कोण पी आर क्यू बराबर एक सौ अस्सी अंश। अब यहाँ पर देखेंगे बच्चों, ये नब्बे अंश हमको ज्ञात है प्रश्न में, इसको हमने एक्स माना हुआ है बराबर एक सौ अस्सी अंश। एक्स अंश धन एक्स अंश बराबर एक सौ अस्सी ऋण नब्बे, क्यों हमने नब्बे को पक्षांतर कर दिया है। एक्स और एक्स जोड़ दीजिए बच्चों, कितना हो जाएगा दो एक्स अंश बराबर एक सौ अस्सी में नब्बे घटाइए, नब्बे अंश मालूम हो जाएगा। एक्स बराबर हो जाएगा बच्चों नब्बे बटे पैंतालीस, अर्थात हो जाएगा नब्बे बटे दो, सॉरी नब्बे बटे दो पक्षांतर कर दिए और नब्बे दो से भाग करेंगे, कितना अंश मालूम हो जाएगा बच्चों, पैंतालीस अंश मालूम हो जाएगा। अर्थात कोण पी क्यू आर जो हमको याद करना था, कोण पी आर क्यू इसे भी याद करना था, और ये दोनों मान समान होंगे और ये होंगे पैंतालीस अंश के। कितना होगा बच्चों, पैंतालीस अंश, और ये हमारा आंसर होगा। आइए बच्चों देखें अगला प्रश्न। चित्र में ए बी बराबर बी सी, ए बी बराबर बी सी तथा कोण ए सी बी बराबर पैंसठ अंश, तो कोण ए डी सी की माप की गणना कीजिए। चलिए एक बार प्रश्न सुन लेते हैं। चित्र में ए बी बराबर बी सी है तथा कोण ए सी बी बराबर पैंसठ अंश है, कोण ए डी सी की माप ज्ञात कीजिए। त्रिभुज ए बी सी को लेकर चलेंगे हम बच्चों। त्रिभुज ए बी सी में ए बी बराबर ए सी, ए बी बराबर ए सी, इनके समूह कोण कौन कौन है बच्चों, ए बी सी है और ए सी बी है, क्योंकि समान भुजाओं के समूह कोण समान होते हैं, पैंसठ अंश, अर्थात हमने कोण ए बी सी का मान मालूम कर लिया है पैंसठ अंश। चूंकि हमको ये भी याद है बच्चों कि त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योग एक सौ अस्सी अंश होता है। कितना होता है बच्चों, एक सौ अस्सी अंश होता है। अब यहाँ पर बच्चों ए का मान हमको ज्ञात नहीं है, बी का मान पैंसठ अंश और सी का मान पैंसठ अंश, क्यों? क्योंकि कोण बराबर है दोनों, बराबर एक सौ अस्सी अंश। पैंसठ और पैंसठ जोड़ दीजिए, पैंसठ पैंसठ जोड़िए बच्चों, कितना हो जाएगा? एक सौ तीस अंश हो जाएगा। इसको पक्षांतर कर देंगे, एक सौ अस्सी ऋण एक सौ तीस अंश। कोण ए बराबर हो जाएगा बच्चों, एक सौ अस्सी में एक सौ तीस घटा दीजिए, प्राप्त हो जाएगा पचास अंश। कितना आ जाएगा? पचास अंश। अब चाप द्वारा अंतरित कोण, कोण ए और कोण डी, ए तथा डी के बराबर है, अर्थात कोण ए बराबर हो जाएगा बच्चों कोण डी। चूंकि हमको मालूम है कि कोण ए का मान पचास अंश है तो हमको कोण डी का मान भी पचास अंश मिलेगा। अतः कोण बी डी सी बराबर हो जाएगा बच्चों पचास अंश। कितना हो जाएगा? पचास अंश, जो हमारे इस प्रश्न का आंसर होगा। बच्चों अगला प्रश्न है, चित्र में कोण पी टी आर और कोण पी एस आर की माप ज्ञात कीजिए, जिसमें कोण पी क्यू आर बराबर एक सौ तीस अंश। एक बार प्रश्न सुनेंगे, चित्र में कोण पी टी आर और कोण पी एस आर की माप ज्ञात कीजिए, जिसमें कोण पी क्यू आर बराबर एक सौ तीस अंश। बच्चों आपने प्रश्न को भली भांति अवलोकन कर लिया है। यहाँ पर दिया है बच्चों, क्या दिया है इस प्रश्न में? दिया है, जो दिया है उसको हम लिख लेते हैं, कोण पी क्यू आर का मान दिया है एक सौ तीस अंश। कितना दिया है बच्चों? एक सौ तीस अंश। यहाँ पर जीवा क्या है बच्चों? जीवा है पी आर। जीवा क्या है यहाँ पर? पी आर है। जीवा के दोनों ओर, इसको आप लिख लेंगे बच्चों, जीवा के दोनों ओर के वृत्तखंडों, दोनों ओर के वृत्तखंडों में बने कोण, वृत्तखंडों में बने कोणों का योग एक सौ अस्सी अंश होता है। कितना होता है बच्चों? एक सौ अस्सी अंश होता है। इसलिए कोण पी टी आर, ध्यान से देखेंगे, कोण पी टी आर कोण पी क्यू आर बराबर हो जाएगा एक सौ अस्सी अंश। कोण पी टी आर धन पी क्यू आर का मान दिया हुआ है बच्चों प्रश्न में एक सौ तीस अंश, ये दिया हुआ है एक सौ तीस अंश बराबर एक सौ अस्सी अंश। पक्षांतर कर देंगे बच्चों, पी टी आर बराबर हो जाएगा एक सौ अस्सी ऋण एक सौ तीस अंश। पी टी आर बराबर एक सौ अस्सी में एक सौ तीस घटा दीजिए, पचास अंश। कितना हो जाएगा? पचास अंश। जो इस प्रश्न का क्या होगा बच्चों? आंसर हो जाएगा। बच्चों इस प्रश्न के साथ ही आज का क्लास यहीं समाप्त होता है। बच्चों यदि वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। यदि आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। बच्चों आपसे फिर मुलाकात होगी अगले क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार।